भारत की मिट्टी के कंकान और भारत के जन जन का मैं पुजारी हूँ और मैं भी आपकी तरह उतनाही उत्षुक हूँ हम सभी का यह उत्षा यह उमंग थोड़ी देर पहले अयोध्या की सडकों पर भी पूरी तरह नगर आ रहा था ऐसा लगता था कि पूरी अयोध्या नगरी ही सडक पर उतर आई हो इस प्यार इस आशिरवाद के लिए मैं आप सभी का रगैसा आभार व्यक्त करता हूँ मेरे साथ बोलिये सियावर राम चंद्र की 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 सियाव जोती राधित्य जी, अस्वीदी वैश्णव जी, बीके सी जी, उत्तर प्रदेश के डेपुटी सी एम, केश्व प्रसाइद मोर्य जी, ब्रिजेश पाठक जी, यूपी सरकार के अन्य मंत्रिगण, सभी सांसद और विदायगण, और विशाल संख्या में आए, मेरे परिवार जनों, देश के इतिहास में, 30 दिसंबर की ये तारीख, बहुत ही इतिहासिक रही है, आज के ही दिन, 1943 में, नेताजी सुभात चंद्र बोष ने, अन्डमान में, जन्डा फैरा कर, भारत की आजादी का जयगोश किया था, आजादी के अंदोलन से जुड़े, ऐसे पावन दिवस पर, आज हम, आजादी के अमरित काल के संकल्प को, आगे बढ़ा रहे हैं, आज विख्षिद भारत के निर्मान को गती देने के अभियान को, अयोध्यान नगरी से नई उर्जा मिल रही है, आज यहाँ, पंदरा हजार करोड रुपे से अधिक के, विकास कारियों का चलान्यास और लोकारपन हुआ है, इंफ्रास्ट्रेक्टर से जुड़े ये काम, आधुनिक अयोध्या को, देश के नक्से पर, फिर से गवरव के साथ स्थापित करेंगे, कोरोणा जैसी वैस्विक महमारी के बीच, ये कारिया, आयोध्यावासियों के, अथक परिस्रम का परणाम है, मैं सभी अध्यावासियों को, इन परियोजनाओं के लिए, अनेक अनेक बधाई देता हूँ, मेरे परिवार जैनो, दुनिया में कोई भी देश हो, अगर उसे विकास की नई उचाई पर पहुंचना है, तो उसे अपनी विरासत को समालना ही होगा, हमारी विरासत हमें प्रेरणा देती है, हमें सही मार्ग दिखाती है, इसलिए, आज का भारत, पुरातन और नूतन, दोनों को आत्म साथ करते हुए, आगे बढ़ रहा है, एक समय था, जब यहीं, आयोध्या में, राम लला, टेंट में बिराजमान थे, आज, पक्का घर, सिरफ राम लला कोई नहीं, बलकि पक्का घर, देश के चार करोड गरीबों को भी मिला है, आज, भारत, अपने तिर्थों को भी समार रहा है, तो वहीं, डिजिटल टेक्लोलोजी की दुनिया में भी, हमारा देश चाया हुआ है, आज, भारत, काशी विश्वनात धाम के पनद्रिमार के साथ ही, देश में, तीस हजार से जादा, पंचाय भवन भी बनवा रहा है, आज, देश में, सिपकेदार धाम का पनुर्दारी नहीं हुआ है, बल्कि, 315 से जादा, नए मेडिकल कॉलेग भी बने हैं, आज, देश में, महाकाल, महालोग का निर्मारी नहीं हुआ है, बल्कि, हर गर्जल, पहुंचाने के लिए, पानी की, दो लाग से जादा, तंकियां भी बनवाई हैं, हम चान, सूरट, और समुद्र की गहराईयों के भी नाप रहें, तो अपनी पवरानिक मुर्तियों को भी, रिकॉर्ड संख्या में भारत वापिस ला रहे हैं, आज के भारत का मिजाट, यहां अयोध्या में स्पष्ट दिखता है, आज यहां प्रगति का उत्सव है, तो कुछ दिन बाद, यहां परंपरा का उत्सव भी होगा, आज यहां विकास की भव्यता दिख रही है, तो कुछ दिनों बाद, यहां विरासत की भव्यता और दिव्यता दिखने वाली है, यही तो भारत है, विकास और विरासत की यही साजा तरकत, भारत को 21 सदी में सबसे आगे ले जाएगी, मेरे परिवार जिनों प्राचिन कान में अयोध्या नगरी कैसी थी इसका वर्णन खुद महर्शी वालमिकी जिने विस्तार से किया है उन्होंने लिखा है कोसलो नाम मुदितह स्फितो जनपदो महान निविष्ट सर्यू तिवे प्रभूत धन धान्यवान अर्थात वालमिकी जिवताते हैं कि महान अयोध्यापुरी धन धान्य से परिपूर्ण थी सम्रुद्धी के सिखर पर थी और आनन से भरी हुई थी यानि अयोध्या में विज्ञान और बैराग्यतो थाई उसका बैभव भी शिखर पर था अयोध्यान नगरी की उसी पुरातन पहचान को हमें आदुनिक ताग से जोड़कर वापिस लाना है साथियों आने वाले समय में अयोध्यान नगरी अवद छेत्र ही नहीं बल्कि पूरे यूपी के विकास को ये हमारी अयोध्या दिशा देने वाली है अयोध्या में स्री राम का भव मंदिर बनने के बाद यहाँ आने वाले लोगों की संख्या में बहुत बड़ी वृद्धी होगी इसे ध्यान में रखते हुए हमारी सरकार अयोध्या में हजारो करोड रुपियों के विकास कारिय करा रही है अयोध्या को स्मार्ट बना रही है आज अयोध्या में सडकों का चौड़ी करन हो रहा है नए पुटपात बन रहे है आज अयोध्या में नए फ्लाइवर बन रहे है नए पूल बन रहे है अयोध्या को आज़ पास के जीलों से जोडने के लिए भी याता यात के साधनों को सुधारा जा रहा है साथियों आज मुझे अयोध्या धाम एरपोर्ट और अयोध्या धाम रेल्वे स्टेशन का लोकारपन करने का सवभागे मिला है मुझे खुसी है कि अयोध्या एरपोर्ट का नाम महर्शी वालमिकी के नाम पर रखा गया है महर्शी वालमिकी ने हमें रामायन के माध्यम से प्रभू स्री राम के कृतित्व से परिचित करवाया महर्शी वालमिकी लिए प्रभू स्री राम ने कहा था तुम त्रिकाल दर्शी मुनिनाथा तुम त्रिकाल दर्शी मुनिनाथा विश्व बदर जिमी तुम्रे हाथा अर्थाथ हे मुनिनाथ आप त्रिकाल दर्शी हैं संपुन अभिश्व आपके लिए हथेली पर रखे हुए बेर के समान है ऐसे त्रिकाल दर्शी महर्शी वालमिकी जी के नाम पर अयोद्या धाम एरपोर्ट का नाम इस एरपोर्ट में आने वाले हर्यात्री को धन्य करेगा महर्शी वालमिकी द्वारा रचीत रामायान वो ज्यान मार्ग है जो हमें प्रभूश्री राम से जोडती है आदुनिक भारत में महर्शी वालमिकी इंट्रनेशनल एरपोर्ट अयोद्या धाम हमें दिव्य भव्य नव्य राम मंदिर से जोड़ेगा जो ये नया एरपोर्ट बना है उसकी छमता हर साल दस लाग आत्रियों को दस लाग यात्रियों को सेवा करने की छमता है जब इस एरपोर्ट के दूसरे तरव का काम भी पुरा हो जाएगा तो महर्शी वालमिकी इंट्रनेशनल एरपोर्ट पर हर साल साथ लाग यात्री आजा सकेंगे अभी अयोद्याधाम रेलवे स्टेशन पर हर रोज 10-15 लोगों को उनकी सेवा करने की छमता है स्टेशन का पूरा विकाद होने के बाद अयोद्याधाम रेलवे स्टेशन पर हर रोज साथ हजार लोग आजा सकेंगे साथियों एरपोर्ट रेलवे स्टेशनों के अलावा आज यहाँ अनेग पथों का मारगों का भी लोकारपण हुआ है रामपत भक्तीपत धर्मपत और स्री राम जन्म भूमीपत से आवाजाई और सुगम होगी अयोद्यामें आज ही कार पार्किंग स्टलो का लोकारपण किया गया है नए मेडिकल कॉले से हाँ आरोग्य की सुविदाओं को और विस्तार मिलेगा सर्यू जी की निर्मलता बनी रहे इसके लिए भी डबल इंजिन सरकार पूरी तना समर्पी था है सर्यू जी में गिरने वाले दुसीत पानी को रोकने के लिए भी काम शुरू हुआ है राम की पैड़ी को एक नया स्वरूप दिया गया है सर्यू के किनारे नए नए घाटों का विकास हो रहा है यहां के सभी प्राचिन कुंडों का पुनरुदार भी किया जा रहा है लता मंगेश कर चोक हो या राम कतास्तल यह अयोद्या की पहतान बढ़ा रहे है अयोद्या में बनने जा रही नई टाउन सिप यहां के लोगों का जीवन और आसान बढ़ाएगी विकास के इन कारियों से अयोद्या में रोजगार और स्वरोजगार के नए आउसर भी बढ़ेंगे इससे यहां के टेक्सी वाले रिक्सा वाले होटल वाले धाबे वाले प्रसाद वाले फूल बेचने वाले पूजा का सामगरी बेचने वाले हमारे छोटे मोटे दुकानदार भाई सभी की आय बढ़ेगी मेरे परिवार जनो आज यहां आधुनिक रेलिवे के निर्मान की तरफ एक और बड़ा कदम देश ले उठाया है बंदे भारत और नमो भारत के बाद आज एक और आधुनिक ट्रेन बेश को मिली है इस नई ट्रेन सिरीज का नाम अमरिद भारत ट्रेन रखा गया है बंदे भारत नमो भारत और अमरुद भारत ट्रेनों की ये त्री शक्ति भारतियर रेलिवे का काया कल्प करने जा रही है इससे बड़ी खुशी के बाद क्या हो सकती है कि पहली अमरुद भारत ट्रेन आयोध्या से गुजर रही है दिल्ली दरबंगा अमरुद भारत एक्सप्रेस ट्रेन दिल्ली यूपी बिहार के लोगों की यात्रा को आधुनिक बनाएगी इससे बिहार के लोगों के लिए बग्द राम मंदिर में विराजने जा रहे है राम लजा के दर्सन को और सुगम बनाएगी ये आधुनिक अमरुद भारत एक्सप्रेस ट्रेन विशेज रुपते हमारे गरीब परिवार हमारे स्रमिक साथ्यों को बहुत मदद करेगी स्री राम चरित मानस में गोश्वामी तुलसिदाजी ने कहा है परहित सरीस धरम नहीं भाई पर पीड़ा सम नहीं अदमाई अर्थात दूसरों की सेवा करने से बड़ा और कोई धर्मा कोई और करतव्य नहीं है आदुनिक अमरत भार ट्रे ने गरीब की सेवा इसी भावना से ही शुरू की गई है जो लोग अपने काम के कारण अक्सल लंबी दुरी का सफर करते हैं जिनकी उतनी आवड़ी नहीं है बे भी आदुनिक सुविधाओं और आराम दायक सफर के हकदार है गरीब के जीवन की भी गरीमा है इसी दे के साथ इन ट्रेनों को डिजाइन किया गया है आज ही पस्चिम मंगाल और करनाटका के साथ्यों को भी उनके राज्य की पहली अमरिद भारत एक्सप्रेस ट्रेन मिली है मैं इन राज्यों को भी अमरिद भारत ट्रेनों की बधाई दिऊंगा मेरे परिवार जनों विकास और विरासत को जोडने में बंदे भारत एक्सप्रेस बहुत बड़ी भूमी का निभा रही है देश की पहली बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन काची के लिए चली थी आज देश के 34 रूट पर बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेने चल रही है काची, वैश्णो देवी के लिए कट्रा, उज्जेन, पुषकर, तिरुपती, शिरिडी, अम्रिसर, मदुरई, आस्था के ऐसे हर बड़े केंद्रों को बंदे भारत जोड रही है इसी कड़ी में आज अयोध्या को भी बंदे भारत ट्रेन का उपहार मिला है आज अयोध्या धाम जंक्षन आनन्द विहार बंदे भारत शुरू की गई है इसके अलावा आज कट्रा से दिल्ली, अम्रिसर से दिल्ली, कोईमटूर बैंगलूरू, मैंगलूरू मडगाउं, जालना मुंबई इन शैरों के बीज भी बंदे भारत की नई सेवाएं शुरू हुई है बंदे भारत में गती भी है, बंदे मारत में आदुनिक्ता भी है और बंदे भारत में आत्मन निर्भर भारत का गर्व भी है बहुत ही कम समय में बंदे भारत से डेड़ करोड से अधिक यात्री सफर कर चुके है विशेस्तोर पर यूआ पीडी को ये ट्रेन बहुत पसंद आ रही है साथियों, हमारे देश में प्राचिन काल से ही तिर्थी यात्रों का अपना महत्त रहा है अपना गव्राव शाली इतिहात रहा है बद्री विशाल से सेतु बंद रामेश्वरम की यात्रा गंगोत्री से गंगा-सागर की यात्रा द्वार का जिश से जगनाजपुरी की यात्रा द्वादर्स जोतिलिंग की यात्रा चार धामों की यात्रा कैलास मानसरवर यात्रा कावर यात्रा शक्ति पीठों की यात्रा पंडरपुर यात्रा आज भी भारत के कोने कोने में कोई ने कोई यात्रा निकलती रहती है लोग आस्था के साथ उनसे जूडते रहते हैं तमिल्नाडु में भी कई यात्राए प्रसिद्ध है सिवस्थल पाद यात्रे हूँ मुरुगनंकु कावडी यात्रे है बैश्णाव तिरुपपदि यात्रे है केरला में सब्रिमाला यात्रा हो आंद्र तेलंगना में मेदाराम में समक्का और सरक्का की यात्रा हो नागोबा यात्रा इनमें लाखों की संक्या में स्रद्दालू जूडते हैं यहां बहुत कम लोगों को पता होगा कि केरला में बगवान राम और उनके भाईयों भरत लक्ष्मर और सत्तु के दाम की भी यात्रा होती है ये यात्रा नालंबम यात्रा के नाम से जानी जाती है इसके अलावा देश पे कितनी ही परिक्रमाए भी जानी रही है गोवर्दन परिक्रमा पंचकोशी परिक्रमा चोराशी कोशी परिक्रमा ऐसी यात्राओं और परिक्रमाओं से हर बक्त का इस्वर के प्रती जुड़ाओं और मजबूत होता है बहुत दर्में भगवान बुद्ध से जुड़े स्वरों गया लुंबिनी कपिल वस्तू सारनाद कुशी नगर की यात्राएं होती है राजगीर बिहार में बुद्ध यनुयाईयों की परिक्रमा होती है जयन धर्मे में पावागर समेच सिकरजी पानुटणा कैलाज की यात्रा हो सीखों के लिए पंचतक्त यात्रा और गुरुदाम यात्रा हो अरुनाचल प्रदेश में नौर्दिस्टे पर्षुराम कुण की विशाल यात्रा हो इनमें साविल होने के लिए सद्धालुपूरी आस्ता के साथ जुडते है देश बन में सद्धियों से हो रही इन यात्राओं के लिए वैसा ही समुचित इंतजाम भी किये जाते है अब आयोध्या में हो रहे ये निर्मान कारिय यहां आने वाले हर राम ब्रक्त के लिए आयोध्या धाम की यात्रा को बगवान के दर्षन को और आसान बनाएंगे साथियों ये एतिहासिक छाण बहुत भाग्य से हम सभी के जीवन में आया है हमें देश के लिए नवसंकल्प लेना है खुद को नई उर्जा से भरना है इसके लिए 22 जनवरी को आप सभी अपने घरों में मैं पुरे देश के 140 करोर देश वासियों को अयोध्या की इस पवित्र भूमी से प्रांथना कर रहा हूँ अयोध्या की प्रभुराम की नगरी से प्रांथना कर रहा हूँ मैं 140 करोर देश वासियों को हाथ जोड करके प्रांथना कर रहा हूँ कि आप 22 जनवरी को जब अविध्या में प्रभुराम बिराजमान हो अपने घरों में भी स्री राम जोती जलाएं दिपावली मनाएं 22 जनवरी की शाम पूरे हिंदुस्तान में जगमग जगमग होनी चाहिए लेकिन साथ ही मेरे सभी देश वासियों से एक करबद्ध प्रांथना और भी है हर किसी की इच्छा है कि 22 जनवरी को होने वाले आयोजन का साथ्षी बनने के लिए वो स्वयम आयोध्या आएं लेकिन आप भी जानते हैं कि हर किसी का आना संबव नहीं है आयोध्या में सबका पहुंतना बहुत मुश्किल है और इसलिए सभी राम भक्तों को देश भर के राम भक्तों को उत्तर प्रदेश के विशेश करके राम भक्तों को मेरा हाथ जोड़ करके प्रनाम के साथ प्रार्थना है मेरा आग्रह है कि 22 जनवरी को एक बार वीदी फुर्वक कारकम हो जाने के बाद 23 तारी के बाद अपनी सुवीता के अनुसार वो अयोध्या आए अयोध्या आने का मन 22 तारी को न बनाए प्रभु राम जी को तकलीब हो ऐसा हम भक्त कभी कर नहीं सकते हैं प्रभु राम जी पधार रहें तो हम भी कुछ दिन इंतजार करें साड़े 500 साल इंतजार किया है कुछ दिन और इंतजार किये और इसलिए सुरक्षा की लिहाद से व्यवस्ता के लिहाद से मेरी आप सबसे बार बार प्रार्थना है कि कृपा करके क्योंकि आप प्रभु राम के दर्शन अयो द्याका नव्य भव्य दिव्य मंदिर आने वाली सदियों तक दर्शन के लिए उपलब्द है आप जन्रवरी में आए फरवरी में आए मार्च में आए एक साल के बाद आए दो साल के बाद आए मंदिर है आप जन्रवरी को यहाँ पहुँचने के लिए भीड़वार करने से आप बचिए ताकि यहाँ जो व्यवस्ता है मंदिर के जो व्यवस्तापक लोग हैं मंदिर का जो ट्रस्ट हैं हमें इतना पवित्र काम उन्होंने किया है इतनी मेहनत करके किया है पिछले तीन चार साल से दिन रात काम किया है उनको हमारी तरफ से कोई तकलिफ नहीं होनी चाहिए और इसलिए मैं बार बार आगर करता हूं कि 22 को यहां पहुंचने का प्रयास हम न करें कुछी लोगों को निमंतरन गया है वे लोग आएंगे और 23 के लिए आना बड़ा सरल हो जाएगा, साथियों, आज मेरा एक आगर मेरे आयोध्या के भाई बहनों से आपको देश और दुनिया के अंगिनत अतिज्यों के लिए तयार होना है अब देश दुनिया के लोग लगातार हर रोच अयोध्या आते रहेंगे, लाखों की तादार म लोग आने बादे है अपनी अपनी सुमिदा से आएंगे कोई एक साल में आएगा दो साल में आएगा दस साल में आएगा लेकिन लाखों लोग आएंगे और ये सिल्सिला अब अनंतकाल तक चलेगा अनंतकाल तक चलेगा इसलिए आयोध्या वासियों को आपको भी एक देना है और ये संकल्प है अयोध्यान नगर को बारत का सबसे स्वच्छ शहर बनाने का ये स्वच्छ अयोध्या ये अयोध्या वाश्यों की जिम्मेदारी है और इसके लिए हमें मिलकर हर कदम उठाना है मैं आज देश के सभी तिर्त छेत्रों और मंदिरों से अपना आगरद हो रहाँँगा देश भर के लोगा से मेरी प्रातना है वद्य राम मंदिर के दिनबार के निमित्त एक सब्ता पहले 14 जनवरी मकर संकरांती के दिन से पूरे देश के छोटे मोटे सब तीरतस्तलों पर स्वच्छता का एक बहुत बड़ा भ्यान चलाया जाना चाहिए हर मंदिर हिंदुस्तान के हर कोणे में हमें उसकी सफाई का भ्यान मकर संकरांती 14 जनवरी से 22 जनवरी तर हमें चलाना चाहिए प्रभु राम पुरे देश के है और प्रभु राम ती जवार है तो हमारा एक भी मंदिर हमारा एक भी तिर्टक्षेत्र उसक्या और उसके परिशर के इलागे का अस्वच्छ नहीं होना चाहिए गंदगी नहीं हो चाहिए साथ क्यों अब से कुछ देर पहले मुझे एयोध्यान नंगरी में ही एक और सवभां के प्राप्त हुआ है आज मुझे खुसी है यह बताते हुए कि उजवला गैस कनेक्शन की दस करोड़ भी लाबारती बहन के गर मुझे जांकर के चाहिए पिने का मोका विला जब एक मैं 2016 को हमने यूपी के बलिया से उजवला योजना शुरू की थी तो कोई कलपना भी नहीं कर सकता था कि ये योजना सफलता की इस उन्चाई पर पहुँचेगी इस योजना ने करोड़ों परिवारों का करोड़ों माता और बहनों का जीवन हमेशा के लिए बदल दिया है उन्हें लकड़ी के दुए से मुक्ति दिलाई है साथियों हमारे देश में गैस कनेक्शन देने का काम साथ सत्तर साल पहले शुरू किया गया था उन्हें छे साथ दसक पहले लेकिन 2014 तक हालत ये थी कि 50-55 सार में सिरफ 14 करोड गैस कनेक्शन ही दिये जा चुके थे यानि 5 दसक में 14 करोड जबकि हमारी सरकार ने एक दसक में 18 करोड नए गैस कनेक्शन दिये है और इस 18 करोड में 10 करोड गैस कनेक्शन मुक्त में दिये गए हैं उजवला योजना के तहट दिये गए हैं जब गरीब की सेवा की भावना हो जब नियत नेक हो तो इसी तरह से काम होता है इसी तरह के नतीजे मिलते हैं आज कल कुछ लोग मुझसे पूते हैं कि मोदी की गारंटी में इतनी ताकत क्यों है मोदी की गारंटी में इतनी ताकत इसलिए है क्योंकि मोदी जो कहता है वो करकेने के लिए जीवन खपा देता है